Hello everyone, study with us में आपका स्वागत है और आज इस वीडियो में हम जानेंगे भारतीय संविधान से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेदों के बारे में जो कि परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो अगर हम बात करें अनुच्छेद की, तो भारतीय संविधान में जब मूल संविधान था, यानी कि जब संविधान का निर्माण किया गया था, तो इसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, किंतु वर्तमान में इनकी संख्या बदल गई है। तो इस वीडियो में ये कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, तो शुरू करते हैं। अनुच्छेद एक, अनुच्छेद में एक में ये कहा गया है कि जो भारत होगा वो राज्यों का एक संघ होगा। अनुच्छेद दो में कहा गया है कि भारत सरकार यदि चाहे तो नए राज्यों का प्रवेश कर सकती है व नए राज्यों की स्थापना कर सकती है। अनुच्छेद तीन में कहा गया है कि भारत सरकार यदि चाहे तो नए राज्यों का निर्माण कर सकती है और वर्तमान में जो राज्य हैं उनकी सीमाओं में परिवर्तन भी कर सकती है। तो ऐसा कहा गया है अनुच्छेद तीन में। अनुच्छेद पाँच में कहा गया है नागरिकता के बारे में, यानी इसमें बताया गया है कि भारत के जो व्यक्ति होते हैं उन्हें नागरिकता किस प्रकार प्राप्त प्राप्त होती है और कोई भी व्यक्ति अपनी नागरिकता को किस प्रकार खो सकता है। इसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद पाँच में किया गया है। अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता के अंत की बात की गई है, यानी जो छुआछूत वगैरह जो जाति के आधार पर किए जाता है उसका विरोध किया गया है अनुच्छेद सत्रह में। यानी अगर किसी भी व्यक्ति के साथ छुआछूत वगैरह किया जाता है तो उसके विरुद्ध उसको कई प्रकार के अधिकार प्राप्त हैं। तो यह अनुच्छेद सत्रह में है। अनुच्छेद अट्ठारह में बात की गई है उपाधियों की, कि किसी भी व्यक्ति या समुदाय को किसी विशेष उपाधि से नहीं नवाजा जा सकता। नेक्स्ट है अनुच्छेद 21। अनुच्छेद 21 के तहत प्रत्येक व्यक्ति को अपना जीवन जीने का अधिकार है और उसके जीवन में किसी भी प्रकार की बाधा उत्पन्न नहीं की जा सकती। नेक्स्ट है अनुच्छेद 23। अनुच्छेद 23 में बताया गया है कि मानव के का दुर्व्यापार वगैरह व कम आयु के बच्चों को किसी भी आ, कार्य में नहीं लगाया जाना चाहिए और इसके विरुद्ध जो बच्चा होता है उसको कई प्रकार के अधिकार प्राप्त होते हैं। तो ये अनुच्छेद 23 के तहत, जिसे हम कह सकते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार। नेक्स्ट है अनुच्छेद 36। अनुच्छेद 36 में वर्णन किया गया है नीति निर्देशक सिद्धांतों का। जिस प्रकार भारतीय नागरिकों को मौलिक अधिकार प्राप्त हैं, ठीक उसी प्रकार राज्य को भी कुछ अधिकार व निर्देश प्राप्त हैं, जिसे हम कहते हैं नीति निर्देशक सिद्धांत, जिसका वर्णन भारतीय संविधान के भाग चार में और अनुच्छेद 36 से इक्यावन में किया गया है।
नेक्स्ट है अनुच्छेद इक्यावन ए। इसमें बताए गए हैं भारतीय नागरिकों के कुछ कर्तव्य। इन कर्तव्यों की संख्या जो है, यानी मूल कर्तव्यों की जो संख्या है वो कुल ग्यारह है, जिसका वर्णन इक्यावन ए में किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद चौवन। अनुच्छेद चौवन में बताया गया है राष्ट्रपति के चुनाव के बारे में। हालांकि अनुच्छेद तिरपन ये कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, किंतु अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के चुनाव का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद छप्पन। अनुच्छेद छप्पन में ये बत-, बताया गया है कि राष्ट्रपति पुनर्निर्वाचन होने का पात्र होगा, यानी अगर भारत का कोई एक व्यक्ति राष्ट्रपति बन जाता है और ये आपको पता होगा कि जो राष्ट्रपति होता है भारत में वह पाँच वर्ष के लिए चुना जाता है, और हमारे संविधान में कहा गया है कि राष्ट्रपति जो है वो पुनः निर्वाचन का पात्र होगा। यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, पुनर् होना चाहिए यहाँ पे, राष्ट्रपति पुनर्निर्वाचन का पात्र होगा, यानी कि अगर वो पाँच साल उसके ख़त्म हो गए हैं तो वो दोबारा चुनाव लड़ सकता है और दोबारा उस पद पे आ सकता है। यहाँ पर कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है राष्ट्रपति के लिए, जबकि अमेरिका में ऐसा नहीं है। अमेरिका का राष्ट्रपति दो बार ही बस चुना जा सकता है। वहाँ पर प्रत्येक राष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है वो चार वर्ष के लिए ही होता है, जबकि भारत में प्रत्येक राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का निर्धारित किया गया है। अनुच्छेद इकसठ। अनुच्छेद इकसठ में बताया गया है राष्ट्रपति पर महाभियोग के बारे में, यानी अगर राष्ट्रपति कोई ऐसे कार्य करता है जो संविधान की मर्यादाओं के विरुद्ध है तो उस पर संसद के द्वारा महाभियोग लाया जा सकता है। महाभियोग संसद के द्वारा राष्ट्रपति पे लगाया जाता है, लेकिन महाभियोग लगाने से पहले पंद्रह दिन पहले ही राष्ट्रपति को इसकी जानकारी दी जाती है ताकि राष्ट्रपति अपने बचाव के लिए साक्ष्य प्रस्तुत कर सके। नेक्स्ट है अनुच्छेद पैंसठ। अनुच्छेद पैंसठ में बताया गया है कि अगर किसी भी कारण राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाती है तो उसके पद पर उपराष्ट्रपति को बैठाया जाता है, किंतु वह उपराष्ट्रपति सिर्फ छः महीने के भीतर ही भीतर तक उस गद्दी पर बैठा रह सकता है, क्योंकि राष्ट्रपति की मृत्यु के पश्चात छः महीने के अंदर चुनाव करवाना अनिवार्य है। नेक्स्ट है अनुच्छेद चौहत्तर यानी 74। अनुच्छेद चौहत्तर में बताया गया है कि राष्ट्रपति अपने कार्य से पूर्व जो मंत्रिपरिषद होती है उसकी सलाह मानने के लिए बाध्य है, यानी राष्ट्रपति यदि कोई भी कार्य करना चाहता है तो उससे पहले उसे मंत्रिपरिषद की सलाह को के अनु मतलब सलाह लेनी होगी। नेक्स्ट है अनुच्छेद अठहत्तर। अनुच्छेद अठहत्तर यानी 78 में बताया गया है कि राष्ट्रपति जो है वो अगर किसी भी विधेयक से वो संतुष्ट नहीं होता है तो उसको यह अधिकार है कि वह उस विधेयक को पुनः जो है संसद में भेज सकती है, क्योंकि कोई भी विधेयक जो होता है पहले लोकसभा में, फिर राज्यसभा में और फिर राष्ट्रपति के पास जाता है। किंतु अगर राष्ट्रपति को आ, कुछ खामी लगती है उस विधेयक में तो वो पुनः संसद को भेज सकता है। ये अनुच्छेद 78 में कहा गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 80। अनुच्छेद 80 में बताया गया है कि राष्ट्रपति जो होगा उसे राज्यसभा में 12 सदस्य को मनोनीत करने का अधिकार है। यह अनुच्छेद 80 में कहा गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 83 यानी 83। इसमें राज्यसभा और लोकसभा की चर्चा की गई है। ये दोनों ही सदन संसद के हैं। इसमें से उचला सदन जो है वो राज्यसभा है, जबकि निचला सदन कहा जाता है लोकसभा को। लोकसभा में जो नेता बैठते हैं उन्हें हम एमपी कहते हैं, जबकि राज्यसभा के नेताओं को एमएलए कहा जाता है। लोकसभा के जो सदस्य होते हैं वो पाँच वर्ष के लिए चुने जाते हैं, जबकि राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं वो छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं। और एक अन्य बात जो आपको याद रखनी है कि लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो स्पीकर होता है, जबकि राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है वो उप राष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद पचासी, एटी फोर, एटी फाइव। इसमें बताया गया है कि संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाने की जो शक्ति है वो राष्ट्रपति के पास है। कभी-कभार ऐसा होता है कि संसद में किसी भी विधेयक को लेकर विवाद हो जाता है और दोनों ही सदन उस विधेयक पर सहमति नहीं जता पाते। इस कारण जब कोई विधेयक लंबे समय तक रुका रहता है तो राष्ट्रपति उन सदन के जो संसद के दोनों सदन हैं इनकी संयुक्त बैठक आयोजित कर कर उस विधेयक को पास कराता है। तो इस प्रकार की जो शक्ति है वो राष्ट्रपति के पास ही है कि वह दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद चौरासी यानी 84। अनुच्छेद चौरासी में बात की गई है संसद के सदस्यों की योग्यता की, कि राज्यसभा का सदस्य बनने व लोकसभा का सदस्य बनने के लिए नागरिकों में कौन सी योग्यता होनी चाहिए। जैसे कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए व्यक्ति की आयु 25 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, जबकि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए व्यक्ति की आयु 30 वर्ष होनी चाहिए। तो कुछ इस प्रकार का की योग्यता बताई गई है। अनुच्छेद तिरानवे यानी 93। अनुच्छेद तिरानवे में बात की गई है लोकसभा के अध्यक्ष और उप अध्यक्ष के बारे में। जैसे कि आपको मैंने बताया कि लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो स्पीकर होता है और उप राज्य जो उप अध्यक्ष होता है वो भी लोकसभा का कार्यकाल कार्य जो होता है वो संभालता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 110। अनुच्छेद 110 में बात की गई है धन विधेयक के बारे में। और अनुच्छेद 111 ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि यदि संसद जो है कोई भी विधेयक राष्ट्रपति के पास भेजती है तो राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वो किसी भी विधेयक को एक बार ही संसद में दोबारा भेज सकता है, लेकिन अगर कोई विधेयक दूसरी बार लाया जाता है तो अनुच्छेद एक एक के तहत राष्ट्रपति को उस पर हस्ताक्षर करने ही होंगे, यानी उसे हस्ताक्षर के लिए वह बाध्य होगा, उस पर हस्ताक्षर के लिए वह बाध्य होगा। ये अनुच्छेद 111 में कहा गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 112, इसमें वार्षिक वित्तीय विवरण की चर्चा की गई है। इसमें पूरे वर्ष का वित्तीय विवरण जो होता है वो तैयार किया जाता है, तो उसका वर्णन जो है अनुच्छेद 112 में है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 120, इसमें संसद में प्रयोग की जाने वाली जो भाषाएँ होती हैं उसका वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 131, हालांकि ये सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार है, जिसे हम कहते हैं प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। सर्वोच्च न्यायालय को यह अधिकार होता है कि वह केंद्र और राज्य के मध्य अगर कोई विवाद होता है तो उसको वो सुलझा सके, तो ये कह सकते हैं उसका ये प्रारंभिक क्षेत्राधिकार होता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 137, ये भी न्यायालय का एक प्रकार का क्षेत्र अधिकार है कि जो सर्वोच्च न्यायालय है वो चाहे तो संसद के किसी भी विधेयक को जांच सकती है, और अगर सर्वोच्च न्यायालय को लगता है कि जो बनाया गया विधेयक है वो संविधान की मर्यादाओं के विरुद्ध जा रहा है तो वो सर्वोच्च न्यायालय उस विधेयक को रद्द कर सकती है। तो इसे हम कहते हैं न्यायिक पुनरावलोकन। अनुच्छेद 143 में बात की गई है कि सर्वोच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश होगा वो राष्ट्रपति को सलाह दे सकता है, किंतु जो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश है वो सलाह देने को बाध्य नहीं होगा। राष्ट्रपति चाहे तो सलाह ले सकता है, किंतु अगर मुख्य न्यायाधीश जो है सर्वोच्च न्यायालय का वो नहीं देना चाहता तो वो नहीं देगा। तो इसका वर्णन किया गया है अनुच्छेद 143 में। अनुच्छेद 148 में बात की गई है महालेख परीक्षक के बारे में, नियंत्रक महालेख परीक्षक के बारे में, जो कि धन इत्यादि का संरक्षक माना जाता है भारत सरकार के लिए। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर यानी 169 में बात की गई है उच्चतम न्यायालय के लिखित क्षेत्र अधिकार के बारे में। अनुच्छेद 170 में बात की गई है राज्यों की विधानसभाओं की संरचना के बारे में। भारत में जो विधानसभाएं होती हैं वो राज्यों में होती हैं और उनमें किस किस टाइप के कैसे कैसे सदस्यों का चुनाव होगा इत्यादि इन सब का वर्णन किया गया है अनुच्छेद एक है। ये थोड़े आगे पीछे अनुच्छेद हैं तो आप इन्हें देख लेंगे। तो अनुच्छेद 123 में क्या कहा गया है, तो याद रखें ये UPPCS में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो अनुच्छेद 123 में वर्णन किया गया है राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश का। ये कब जारी किया जाता है, तो याद रखें यदि संसद का जो कार्य है वो बाधित होता है और लंबे समय तक कार्य रुका रहता है, तब राष्ट्रपति जो है वो संसद के सदनों के लिए अध्यादेश जारी करता है। तो अध्यादेश एक प्रकार का आदेश होता है जो कि राष्ट्रपति जारी करता है, जिसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 में किया गया है।
अनुच्छेद एक सौ बत्तीस, सॉरी, बहत्तर में बताया गया है राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति के बारे में, यानी राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि या ये कह सकते हैं कि यह शक्ति है कि वह किसी भी व्यक्ति की जो मृत्युदंड वगैरह होता है उसको वो उम्र कैद में बदल सकता है और उम्र कैद की जो सज़ा होती है उसको कम करा सकता है। तो इसका वर्णन अनुच्छेद बहत्तर में किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 213। अनुच्छेद 213 में बात की गई है राज्यपाल के अध्यादेश के बारे में, यानी यदि राज्यों की विधानसभा का जो कार्य है वो रुकता है तब राज्य का राज्यपाल जो होता है वो अध्यादेश जारी कर सकता है। तो आप याद रखें इसका वर्णन किया गया है 213 में। नेक्स्ट है अनुच्छेद 226। इसमें बात की है उच्च न्यायालय के बारे में कि उच्च न्यायालय जो है वो रिट को निरस्त कर सकती है, जबकि उच्चतम न्यायालय यानी सर्वोच्च न्यायालय को ये अधिकार नहीं है, वो रिट को जो है रिट संबंधी फैसले सुनाती रहती है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 231। इसमें ये कहा गया है कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की स्थापना की जा सकती है, जैसे कि पंजाब और हरियाणा के लिए चंडीगढ़ न्यायालय है और भारत के जो उत्तरी पूर्वी राज्य हैं, सॉरी पूर्वोत्तर राज्य हैं राज्य हैं उनके लिए भी एक ही न्यायालय की स्थापना की गई है। नेक्स्ट है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस। दो सौ तिरालीस में पंचायती राज या कह सकते हैं कि ग्राम सभा का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 300 ए, जिसमें बात की गई है संपत्ति के अधिकार की। संपत्ति का अधिकार पहले भारतीय नागरिकों को प्राप्त था, यह मौलिक अधिकार का ही एक अधिकार था, किंतु सन आ, कह सकते हैं कि उन्नीस सौ अठहत्तर में आ, मौलिक अधिकार को हटा दिया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत और इसे ले जाकर अनुच्छेद 300 ए में डाल दिया गया। तब से यह अधिकार संपत्ति का कानूनी अधिकार बन गया। नेक्स्ट है अनुच्छेद 324। अनुच्छेद 324 में बात की गई है निर्वाचन आयोग के बारे में, जो कि पूरे भारत में चुनाव इत्यादि कराती है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 331। अनुच्छेद 331 में बताया गया है कि लोकसभा में राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह दो आंग्ल भारतीयों को मनोनीत करे या कर सकता है। अनुच्छेद 343 में बात की गई है भारतीय संघ की राजभाषा का के बारे में। नेक्स्ट है अनुच्छेद 345। इसमें बात की गई है राज्य की राजभाषा के विषय में। तो याद रखें 343 का संबंध है भारतीय संघ की राजभाषा और अनुच्छेद 345 का जो संबंध है वो है राज्य की राजभाषा के बारे में।
नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ बावन, ये आपातकाल से संबंधित है कि यदि कोई बाहरी देश जो है वो भारत पर आक्रमण करता है तो अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वह आपातकाल लगाए, और आपातकाल जब लगाया जाता है तो सभी लोगों के जो अधिकार होते हैं वो छीन लिए जाते हैं और देश का पूरा शासन जो होता है वो राष्ट्रपति के नियंत्रण में हो जाता है। अनुच्छेद तीन सौ बारह में बात की गई है संघ लोक सेवा आयोग यानी UPSC के बारे में। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन भी आपातकाल से ही संबंधित है, यानी यदि आ, किस अपने देश में आंतरिक अशांति फैलती है या राज्य जो होती है राज्य सरकारें कार्य करने में विफल हो जाती हैं तो राष्ट्रपति को यह अधिकार होता है कि आपातकाल लगाए। अनुच्छेद तीन सौ साठ, अनुच्छेद, अनुच्छेद तीन सौ साठ भी आपातकाल से संबंधित है। जब भारत की आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है तब लगाया जाता है आर्थिक अपाल आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ साठ के तहत। नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में बात की गई है संविधान संशोधन के बारे में कि संविधान संशोधन किस किस प्रक्रिया के द्वारा किया जाएगा। संविधान संशोधन पे मैंने एक स्पेशल वीडियो बना रखा है, अगर आपने नहीं देखा तो आप उसे देख सकते हैं कि संशोधन कैसे किया जाता है, कितने संशोधन किए गए हैं अब तक और प्रक्रिया क्या होती है संशोधन की। अनुच्छेद तीन सौ सत्तर, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर का संबंध है जम्मू और कश्मीर से, जिसमें बताया गया है कि जो जम्मू कश्मीर है होगा वह भारत का एक अभिन्न राज्य होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखें। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ठीक इसके बाद ही है, और अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में बात की गई है सात बहनों के बारे में, यानी भारत के जो पूर्वोत्तर राज्य हैं उनके बारे में। इसमें शामिल हैं कई ऐसे राज्य हैं जैसे त्रिपुरा, असम, मेघालय, नागालैंड इत्यादि वगैरह। तो ये सब जो राज्य हैं ये भारत के पूर्वोत्तर राज्य हैं, तो इन्हें सा, सात बहनों के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद तीन सौ तीस। अनुच्छेद तीन सौ तीस में बात की गई है एससी और एसटी जो वर्ग के लोग होते हैं उन्हें लोकसभा में जो आरक्षण दिया गया है उसके बारे में। सो ये तो थे कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद। सो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। So thank you very much for watching this video.